Hello students, welcome to Step Up Academy. मेरा नाम है सुरभि तिवारी और मैं हूं आपकी Physics टीचर। तो आज हम क्या करने वाले हैं, Class 9 के लिए चैप्टर लेकर के आई हूं work and energy. NCERT का चैप्टर नंबर 10 है और बाकी बच्चों के लिए चैप्टर नंबर कुछ भी हो सकता है, लेकिन आज हम इस वीडियो में ये जानने वाले हैं कि Work क्या होता है, Energy क्या होती है। भाई इस चैप्टर को आगे बढ़ाऊं उससे पहले एक बात मैं आप सबको बता देती हूँ कि इस पूरे चैप्टर में हमें पढ़ना क्या-क्या है। तो Work क्या होता है ये आप जानोगे, Energy क्या होती है ये भी आप जानोगे, और साथ ही साथ आपको ये पता चलेगा कि पोटेंशियल और kinetic energy क्या है। तो इस वीडियो को देखिएगा जरूर, आगे सारी चीजों को हम जानेंगे। लेकिन सबसे पहली बात Work. यहाँ पे आप लोगों को कुछ इमेजेस दिख रही हैं। जैसे सबसे पहले एक बच्चा पढ़ाई कर रहा है, यहाँ पे कुछ असाइनमेंट्स कंप्लीट किए जा रहे हैं, यहाँ पे लेबोरेटरी में काम हो रहा है, लेकिन आपकी मम्मी बोलती है कि झूठ झूठ झूठ, यहाँ पे कोई काम नहीं हो रहा। और ऐसे ही हमारी Science टीचर कहती हैं कि कोई काम नहीं हो रहा है। मैम ये क्या बताना चाह रहे हो? बेसिकली यहाँ पे जो भी चीजें हो रही है ना, वो एक्चुअल में Science के लिए Work नहीं है। जैसे तुम जो बहाने बना लेते हो ना घर में बैठने के लिए कि मैम मैं तो पढ़ाई कर रहा हूँ, मैं कोई घर का काम नहीं कर सकता मम्मा, तो आपकी मम्मा बोलती है झूठ बोलता है, कोई काम वाम नहीं कर रहा है, तो सही बोलती है क्योंकि आपका Science भी यही कहता है। तो मैम आखिर Work Science की लैंग्वेज में है क्या? और भाई इसमें बुरा मत मान जाना कि मैं कोई काम नहीं करता हूँ, मतलब मैं पढ़ाई कर रहा हूँ तो कोई काम नहीं हो सकता है, वो काम हो, लेकिन Science ये नहीं कहता कि ये काम है। उसी तरीके से अगर आप एक बड़े से पत्थर को धक्का मार रहे हो, धक्का मारे जा रहे हो, मारे जा रहे हो, और आप थक के चूर हो गए और बोलोगे कि आज तो दिन भर मैंने बहुत काम किया, इस बड़े से पत्थर को मैंने हटाया, लेकिन जब मैंने देखा तो मैंने बोला कि यार ये तो अपनी जगह से डिस्प्लेस भी नहीं हुआ, तो इसका मतलब आपने वहां पर भी कोई Work नहीं किया, तो ये भी ज़ीरो। ये आदमी बेचारा दिन भर से बड़ा सा सामान अपने सर पे लेकर के खड़ा हुआ था और आखिरी में बोला हो मैं तो थक गया भाई साहब, तो भी मैं कहूंगी कि इसने कोई काम नहीं किया। ऐसा क्यों? क्योंकि Science की लैंग्वेज में जो Work है वो एक्चुअल में ये जो बच्चे शादी हॉल में या ऐसे ही ऊपर नीचे दौड़ना भागना करते ना, ये काम कर रहे हैं, या फिर ये जो पेड़ पर इंसान चढ़ रहा है ये एक काम है, या फिर ये जो टाइम पास कर रहे हैं व्यक्ति कूदने का, ये भी एक काम है। तो आप बोलोगे कि ये कैसे काम हो सकता है, ये तो सब टाइम वेस्ट है। भाई Science की लैंग्वेज में जो Work की डेफिनेशन वो है वो ये है कि जहां फोर्स और डिस्प्लेसमेंट दोनों हो वो होता है Work. अगर मैंने किसी ऑब्जेक्ट पर फोर्स लगाया है और वो डिस्प्लेस हुआ है, that means कि वहां Work हुआ है। तो अब आप लोगों के समझ में आ गया होगा कि मैं क्या कहना चाह रही हूँ कि बाकी सारे केसेस में हम एक ही जगह पर हैं, हम फोर्स लगा रहे हैं या तो भी कोई चीज़ डिस्प्लेस नहीं हो रही, या जहाँ डिस्प्लेसमेंट है वहाँ फोर्स नहीं है, तो इसीलिए वहाँ पर कोई भी Work नहीं होगा। मैंने एक स्टेटमेंट बोला कि जहाँ डिस्प्लेसमेंट है वहाँ फोर्स नहीं। भाई डिस्प्लेसमेंट तो तभी होता है जब हम फोर्स लगाएँ, तो वहाँ तो Work होगा, लेकिन जहाँ फोर्स लग रहा है और डिस्प्लेसमेंट अगर नहीं है तो वहाँ Work नहीं होता है। तो बच्चों आप अब अच्छे से समझ गए होंगे कि Work क्या होता है। तो work is said to be done if on applying a force on an object it is displaced from its position in the direction of force. तो जब भी आप किसी चीज़ पर फोर्स लगाते हो और वो डिस्प्लेस होती है, डिस्प्लेसमेंट उसमें होता है, जिसका मतलब ये है कि वहाँ पर Work हुआ है। तो Work की बच्चों ये डेफिनेशन बिल्कुल अच्छे तरीके से याद रखिएगा। और अगर, अगर तुम्हारी मम्मी कहे कि आप काम नहीं कर रहे हो तो बोलना जी हाँ मम्मी बिल्कुल आपने सही कहा, अभी अभी मैं पढ़ रहा था और मुझे ये बात समझ में आई कि Work का मतलब तो यही होता है कि जहाँ पर फोर्स हो और डिस्प्लेसमेंट हो, तो मैं तो एक जगह बैठ के ऐसे पढ़ ही तो रहा हूँ। आपकी मम्मी इमोशनल हो जाएगी। चलो ठीक है, तो Work का मतलब है कि work is said to be done if on applying a force on an object it is displaced from its position in the direction of force. अब जरूरी नहीं है कि हर बार जिस डायरेक्शन में फोर्स लग रहा हो उसी डायरेक्शन में चीजें डिस्प्लेस हो, कभी-कभी अपोजिट डायरेक्शन में भी हो सकती है, या फिर कभी-कभी चीजें फोर्स लगने पर डिस्प्लेस नहीं भी होती हैं। तो उस केस में क्या Work नहीं होता? भाई Work तो होता है, लेकिन उसे हम तीन कैटेगरी में डिवाइड कर देते हैं, negative work, positive work और Zero Work. ये याद रखिएगा। अब जैसे यहाँ पर एक बंदा है जो कि, अ, एक बड़े से बॉक्स को खींच रहा है, तो फोर्स जिस डायरेक्शन में है उसी डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट हो रही है। दैट मीन्स कि यहाँ पर तो काम हो रहा है, बढ़िया तरीके से काम चल रहा है, और इस काम को मैं बोलूँगी कि ये positive work है, क्योंकि जिस डायरेक्शन में फोर्स है उसी डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट हो रही है। तो बच्चों ये जो Work है ना, इसमें दो बातें महत्वपूर्ण हैं जो कि सेटिस्फाइड होनी चाहिए। किसी भी चीज़ में Work डन की का जो डेफिनेशन है वो तभी कंप्लीट होता है या Work तभी पूरा होता है जब दो फैक्टर्स हो। A force should act on an object, the object must be displaced. पहली बात तो किसी ऑब्जेक्ट पर फोर्स लगना चाहिए और ऑब्जेक्ट अपनी जगह से डिस्प्लेस होना चाहिए। क्लियर है? तो बच्चों यहाँ से तो आप Work की डेफिनेशन समझ गए होंगे। कुछ एग्जाम्पल्स हम लेते हैं कि Work के लिए, जैसे a girl pull a trolley moves through a distance, in this way she has exerted a force on the trolley and it is displaced, hence the work is done. आपको साफ-साफ समझ में आ रहा होगा कि इस पिक्चर में अगर आप देख रहे हो तो एक लड़की ट्रॉली पर धक्का लगा रही है, उसको पुश कर रही है, मतलब कि वो एक फोर्स लगा रही है। तो जिस डायरेक्शन में फोर्स लगा रही है उस डायरेक्शन में ट्रॉली मूव कर रही है, दैट मीन्स कि यहाँ पर Work हुआ है। दूसरे केस में देखो कि एक बच्ची ने बैग टांगा हुआ है, तो a girl carrying a bag and walking forward is not doing is, uh, is not doing work because the force exerted on the bag is acting upward and not in the direction of motion.
यहाँ पे फोर्स कहाँ लग रहा है बैग पर, तो अपवर्ड डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है, लेकिन डिस्प्लेसमेंट तो भाई यहाँ पर आगे की तरफ है, ठीक है। तो इसका मतलब कि यहाँ पे बैग में कोई डिस्प्लेसमेंट नहीं हो रहा है, जिस डायरेक्शन में फोर्स है उस डायरेक्शन में तो डिस्प्लेसमेंट बिल्कुल भी नहीं है। इसीलिए इस केस में हम कहेंगे कि यहाँ पर कोई Work डन बैग पर नहीं हुआ, है ना। A girl carrying a bag and walking forward is not doing work because a force exerted on the bag is acting upward and not in the direction of motion. क्योंकि भाई बैग पे तो कहाँ फोर्स लग रहा है, ऊपर के डायरेक्शन में लग रहा है, लड़की आगे वॉक कर रही है, लेकिन बैग पे लगने वाला जो फोर्स है वो कहाँ है, शोल्डर से उसके ऊपर लग रहा है बैग पर। तो इसका मतलब इस केस पे बैग पर अगर मैं बोलूं कि क्या Work डन है तो आप बोलेंगे कुछ भी नहीं, क्योंकि फोर्स कहीं और लग रहा है और, और उस फोर्स के कारण बैग में कोई डिस्प्लेसमेंट नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Work done by a force on an object is equal to the magnitude of the force multiplied by the <coughs> distance moved in the direction of force. अब अगर मैं एक फॉर्मूला निकालने को बोलूँ आपसे तो यहाँ पर आप बढ़िया सा एक फॉर्मूला देख सकते हो कि Work का एक फॉर्मूला होता है, वो होता है फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। ये याद रखिए, सिंपल सा है कि अगर किसी चीज़ पे अगर आपने फोर्स लगाया तो फोर्स का कितना फोर्स लगाया उसका मैग्नीट्यूड और डिस्प्लेसमेंट कितना डिस्प्लेस हुआ है ये आपको यहाँ पर वैल्यू लिखनी है। तो Work इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। अब यहाँ पर ये छोटा सा फॉर्मूला है, लेकिन एक्चुअल में आप जब फॉर्मूले को आगे पढ़ोगे तो उसके साथ में कॉस थीटा होता है, लेकिन क्योंकि अभी हमने ट्रिग्नोमेट्री नहीं पढ़ी है तो इसलिए हमारे लिए फॉर्मूला अभी बस इतना ही है कि W equals to F into S, ठीक है। तो जो भी बच्चे सोच रहे हैं कि इसमें कॉस भी होना चाहिए था, तो मैं उनको बता दूं कि नाइन्थ <coughs> नाइन्थ क्लास में ट्रिग्नोमेट्री अभी हमने नहीं पढ़ी, इसलिए अभी हम सिर्फ यही फॉर्मूला लगाएंगे और इसी से रिलेटेड क्वेश्चंस हमसे पूछे जाएंगे। मतलब वहां पर कोई भी एंगल या समथिंग ऐसा कुछ नहीं दिया होगा न्यूमेरिकल्स में। अब बारी आती है कि यूनिट क्या होती है Work की। तो Work की यूनिट क्या होती है, Work इक्वल्स टू क्या होता है, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। <coughs> अगर मैं फोर्स की यूनिट बोलूं तो न्यूटन होती है और डिस्प्लेसमेंट की मीटर। तो इसका मतलब Work की यूनिट क्या हो जाएगी, न्यूटन मीटर। अब न्यूटन मीटर भी लिख सकते हैं या फिर न्यूटन मीटर की जगह <coughs> हम जो <coughs> जूल भी लिख सकते हैं। थोड़ा सा गला खराब है, थोड़ा कंसिडर कर लीजिएगा काफ़ी दिनों से, लेकिन मुझे पता है कि आपने हेडफोन लगाए होंगे तो बहुत तेज़ी से आवाज़ आई होगी, बट सॉरी फॉर दैट। अब यहाँ पे मैंने आपसे बताया कि न्यूटन मीटर को हम जूल भी कह सकते हैं। जूल तो यूनिट होती है Energy की, फिर यहाँ पर कैसे, तो Work डन एक्चुअल में Energy कंजम्पशन ही होता है। जैसे कि अगर आप कोई काम करते हो, बहुत ज़्यादा करते हो, तो उसके बाद आप कहते हो कि Energy थोड़ी कम लग रही है, कुछ खा पी लेते हैं। दैट मीन्स कि <coughs> जब आप Work करते हो तो Energy उसमें यूज होती है। तो Work done is actually a form of energy.
और Energy क्या कोई वेक्टर क्वांटिटी हो सकती है क्या? नहीं, ये स्केलर क्वांटिटी है। यहाँ पर W equals to F into S जो है बेसिकली F cross S नहीं, ये डॉट होता है, F डॉट S, ठीक है। और डॉट प्रोडक्ट कभी भी वेक्टर नहीं होता, इसलिए हम इसको स्केलर क्वांटिटी कहते हैं। अगर क्रॉस और डॉट प्रोडक्ट अभी आपने नहीं पढ़े हैं तो इलेवेंथ क्लास में आप एक बार इसे पढ़ेंगे तो इसे और आप बेहतर समझेंगे। लेकिन फिलहाल हम ये समझ सकते हैं कि Work डन क्योंकि Energy का फॉर्म है, इसलिए Energy को हम सिर्फ स्केलर क्वांटिटी कहेंगे, वेक्टर क्वांटिटी नहीं। तो इसी वजह से Work done is also a scalar quantity. तो ये बात बच्चों आप लोग याद रखिएगा, it has only magnitude and no direction. क्योंकि स्केलर क्वांटिटी में डायरेक्शन तो किसे हमें मतलब नहीं होता है, हमें सिर्फ मैग्नीट्यूड से मतलब होता है, ठीक है। अब काम हुआ है, अब वो किसी भी डायरेक्शन में हो सकता है। Now positive, negative and zero work. तो हम कब कहते हैं कि कोई positive work है या फिर कोई negative work है? तो जब आपने फोर्स लगाया और उसी डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट हुआ, मान लीजिए मैंने किसी बॉल को धक्का दिया या फिर यहाँ पर जो गर्ल है वो ट्रॉली को धक्का दे रही है, तो ये एक ही डायरेक्शन में है, तो इसीलिए यहाँ पर जो Work डन होगा, Work तो हो रहा है पहली बात, क्योंकि फोर्स भी लग रहा है, डिस्प्लेसमेंट भी है, इसलिए ये Work डन कैसा होगा, positive. और इसको आप किस तरह से रिप्रेजेंट करेंगे, प्लस एफ इंटू एस से आप इसे रिप्रेजेंट करेंगे। तो when the force F and displacement are in the same direction, work done will be positive, that is work done by the force, ठीक है। Angle between direction of force <coughs> and displacement is zero degree. अब ये एंगल किस एंगल की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर जो एंगल बन रहा है इन दोनों के बीच में वो ज़ीरो डिग्री एंगल बन रहा है, ठीक है। और जैसा मैंने आपसे कहा था कि अगर आप Work डन की डेफिनेशन देखोगे तो एफ एस कॉस थीटा में अगर आप ज़ीरो पुट करोगे तो एफ कॉस ज़ीरो डिग्री आपको वन देता है, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ से आपको positive वैल्यू मिलेगी, ठीक है। तो ये जो एंगल फोर्स और डिस्प्लेसमेंट क्योंकि दोनों एक ही डायरेक्शन में है, फोर्स भी वही है और डिस्प्लेसमेंट भी वही है, तो इसीलिए इन दोनों के बीच का एंगल हम क्या बोलेंगे कि ये ज़ीरो डिग्री है। क्लियर है? चलो, तो अब यहाँ से ये बात हमारी क्लियर हो गई, आगे बढ़ेंगे। इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं। When the force and displacement are in opposite direction, हाँ एग्जाम्पल तो हमने देख लिया, हम आगे बढ़ते हैं। तो when the force and displacement are in opposite direction, work done will be negative. अब जब फोर्स आप कहीं लग रहा है और डिस्प्लेसमेंट कहीं और हो रहा है, तो इस केस में Work डन क्या होगा, negative. जैसे <coughs> ये वेल से पानी ऊपर की तरफ खींच रहा है, लेकिन जब बाल्टी ऊपर जा रही है तो ग्रेविटेशनल फोर्स नीचे लग रहा है, तो फोर्स नीचे की तरफ है और डिस्प्लेसमेंट ऊपर हो रहा है। तो यहाँ पर फोर्स और डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन क्योंकि अपोजिट हो गई, इसलिए हम इसे क्या कहेंगे कि ये negative Work डन है। और यहाँ पे <coughs> जो टोटल एंगल है वो 180 डिग्री होता है दोनों के बीच में, क्योंकि फोर्स यहाँ है और डिस्प्लेसमेंट <coughs> यहाँ पर है। तो अगर मैं लिखूंगी तो ये क्या होगा, माइनस वन, तो W equals to minus F cross S, ठीक है। तो यहाँ पे इसलिए हमने माइनस साइन लिया है कि W equals to minus F into S होगा। तो ये हो गया आपका positive, uh, sorry negative work done. अब आता है next zero work done. Zero work done का मतलब क्या है कि मान लीजिए कि दोनों बच्चे रेफ्रिजरेटर को दोनों साइड से धक्का दे रहे हैं, कोई डिस्प्लेसमेंट नहीं हुआ, तो ये Zero Work है। इसी तरीके से कुली सामान को तो ले जा रहा है, लेकिन अगर सामान के ऊपर Work डन की बात की जाए तो वो जीरो होगा, क्योंकि फोर्स ऊपर की डायरेक्शन में लग रहा है और डिस्प्लेसमेंट आगे हो रहा है, तो इसीलिए इस केस में Work done will be zero. तो when the force and displacement are in perpendicular direction, तो जब फोर्स और डिस्प्लेसमेंट एक दूसरे से परपेंडिकुलर हो तो उस केस में जो Work डन है वो जीरो होगा। क्यों जीरो होता है? क्योंकि W इक्वल्स टू होता है F into S cos 90, और cos 90 की वैल्यू जो है बच्चों वो होती है जीरो। तो यहाँ से आपका Work डन कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो जब फोर्स और डिस्प्लेसमेंट इन दोनों के बीच में बनने वाला एंगल 90 डिग्री होता है तो इस वजह से जो आपका Work डन है वो जीरो होगा। A coolie carrying load on his head. In this case, gravitational force is acting vertically downward and displacement is along horizontal direction. That is, force and displacement are perpendicular to each other. So in this case, work done by the gravitational force is zero. तो gravitational force जो work done कर रहा है इस केस पे क्या हो जाएगा, जीरो होगा। आगे बढ़ते हैं और कुछ प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं। अब यहाँ पे बहुत इजी इजी से कुछ क्वेश्चंस हैं आपके सामने जो कि आपसे भी पूछे जा सकते हैं। एक क्रेन है जो कि एक क्रैट को अपवर्ड डायरेक्शन में हाइट 20 मीटर है, इतनी 20 मीटर की हाइट तक उठा लेती है। The lifting force provided by the crane is 5 kilonewton. How much work is done by the force? A crane provides the upward force needed to lift a crate. <clears throat> अब देखो बच्चों, यहाँ पे क्या है कि एक क्रेन ने एक बड़े से क्रैट को उठाया हुआ है। कितना उठाया है? 20 मीटर। कितना फोर्स लगा उसे उसे उठाने के लिए? 5 किलो न्यूटन का फोर्स लगा। तो यहाँ पे Work डन आपको निकालना है। तो Work डन का फॉर्मूला होता है एफ इंटू एस। फोर्स की वैल्यू आपको दी हुई है 5 किलो न्यूटन और डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ? 20 मीटर। 20 मीटर ऊपर इसने उस सामान को उठाया, मतलब डिस्प्लेस कितना हो गया? 20 मीटर। तो यहाँ से आप इसे लिखेंगे 20। अब किलो न्यूटन को आप 1000 से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये न्यूटन में कन्वर्ट होगा। तो 5000 इंटू 20, तो ये हो जाएगा 10 इंटू 1000 कितना न्यूटन मीटर, या फिर आप लिख सकते हैं इसे 10 किलो न्यूटन मीटर। तो 10 किलो न्यूटन मीटर या फिर 10 किलो जूल, इतना Work डन जो है इस केस में हो रहा है, ये आपको यहाँ पर पता चल गया। आगे चलेंगे, दूसरे क्वेश्चन की तरफ जंप करेंगे। तो दूसरा क्वेश्चन जो है बच्चों आपके सामने ये है। अब, अ, ये वही सेम क्वेश्चन और आगे बढ़ेंगे, इसका सॉल्यूशन है एक्चुअल में यहाँ पर। तो ये सॉल्यूशन मैंने अभी आपको बताया था, आपने देखा। सन, अब energy, Energy क्या होती है? अब अचानक से मैं <laughs> Energy वाले टर्म पे आ गई, मुझे लगा कि एक दो क्वेश्चन और हैं, बट ठीक है चलिए कोई बात नहीं। तो Energy क्या है? जब भी आप किसी चीज़ को खाते हैं तो आप Energy फील करते हो। अब Energy एक ऐसी चीज़ है जो कि आप कभी भी ख़त्म नहीं कर सकते या उसे आप उत्पन्न नहीं कर सकते, बस आप उसे ट्रांसफ़र कर सकते हो एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में। अगर मैं सबसे पहले Energy की बात करूँ तो Energy हमें किससे मिलती है? सन से मिलती है। सन की उस Energy को यूज़ करके प्लांट्स अपना फूड बनाते हैं, हम बहुत सारी और चीज़ें करते हैं और, अ, जो प्लांट फूड बनाते हैं उसको हम कंज्यूम करते हैं। तो हम क्या कर रहे हैं, Energy एक जगह से दूसरी जगह सिर्फ क्या हो रही है, ट्रांसफ़र हो रही है। तो हमारे लिए जो एनॉर्मस सोर्स है Energy का वो सन है, तो सन हमें Energy दे रहा है। अब ये जो Energy है बच्चों, ये कई तरीके से हम डिवाइड कर सकते हैं, जैसे न्यूक्लियर Energy, पा-, विंड Energy, सोलर Energy. तो ये अलग-अलग तरीके की एनर्जीज हैं। Energy हम क्यों कहते हैं? क्योंकि हम इनको एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे अगर मैं सोलर Energy की बात करूँ तो प्लांट उससे केमिकल रिएक्शन करके अपना फूड बनाते हैं, तो ये एक फॉर्म से दूसरा फॉर्म हो गया। वहीं हम, अ, सोलर Energy की मदद से इलेक्ट्रिकल Energy बनाते हैं, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर रहे हैं, तो यहाँ पर भी देखिए एक फॉर्म से हमने दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट कर लिया। तो Energy एक ऐसी चीज़ जिसकी वजह से हम कोई भी Work कर पाते हैं, और दूसरी बात जिसको हम ना तो क्रिएट कर पाए और ना ही हम उसे डिस्ट्रॉय कर पाए, बस उसे एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट कर पाए, वो चीज़ होती है Energy, जिसको आप सिर्फ फील कर सकते हो, है ना। तो, अ, <clears throat> Energy, अ, का अगर मैं सिंपल सा अगर आपको समझाऊं तो sun is the biggest natural source of energy to us. We can also get energy from the nucleus of atoms, the interiors of the earth and the tides in the ocean. इन सबसे भी हमें Energy मिलती है, ठीक है। सो बेसिकली अगर मुझे कोई डेफिनेशन बोलेगा Energy की तो मैं क्या लिखूंगी? It is the ability to do work. It is almost essential for performing any mechanical work and an object having the capability to do work is said to possess energy. तो भाई Work क्या है? Work is force into displacement, कि मैंने किसी चीज़ पे फोर्स लगाया, डिस्प्लेसमेंट हुआ, वहां पे मुझे चीज़ें दिखाई दे रही है। लेकिन जिस चीज़ के कारण आप Work कर पा रहे हो वो है Energy. आप खुद से ही समझते हो कि जब आपको ज़्यादा एनर्जाइज्ड महसूस होता है आप ज़्यादा काम करते हो, और जब आपको कम एनर्जाइज महसूस, महसूस होता है तो आप कम काम करते हो, ठीक है। तो बेसिकली ये है ability to do work. It is always essential for performing any mechanical work. An object having the capability to do work is said to possess energy. ठीक है। <coughs> तो कोई भी ऑब्जेक्ट जो कि काम को करता है, इसका मतलब कि वो Energy को क्या कर रहा है, कंज्यूम कर रहा है, उसका यूटिलाइजेशन कर रहा है। The object which does the work loses energy and object on which work is done gain energy. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट एक लाइन है बच्चों कि <coughs> ऑब्जेक्ट जिस पे काम होता है, है ना, जैसे कि यहाँ पर ऑब्जेक्ट क्या है, बॉल है, और काम कौन कर रहा है, ये लड़की काम कर रही है। तो इस बच्ची ने क्या किया कि बॉल को उठा लिया, तो इसने किस पे उप-, किसके ऊपर काम किया, बॉल के ऊपर। तो मेरी Energy किस में चली गई, मैंने लूज करी Energy, और वो Energy किसको मिल गई, उस बॉल को मिल गई। अब बॉल को जब Energy मिली तो ये बॉल के अंदर Energy है जो कि किस फॉर्म में है, potential energy के फॉर्म में। अब जैसे ही मैं उसे ड्रॉप करूंगी तो वो Energy उसकी मोशन में कन्वर्ट हो जाएगी, मतलब कि kinetic energy में कन्वर्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे बच्चों ये बहुत अच्छी लाइन जो कि आपको याद रखनी है कि the object which does the work loses energy and the object on which the work is done gain energy. तो जिस ऑब्जेक्ट, जो ऑब्जेक्ट काम करता है वो Energy को लूज करता है, और जिस ऑब्जेक्ट पर काम होता है वो ऑब्जेक्ट उस Energy को गेन करता है। जैसे मैंने फुटबॉल को किक कर दिया तो मैंने उस पर <coughs> Work डन किया, <coughs> तो दैट मीन्स कि मैंने उसे Energy को ट्रांसफर किया है। चलिए अब अगर Energy की फर्दर हम यूनिट की बात करें तो जूल ही हम इसके Energy लेते हैं। तो energy of an object is measured in terms of its capacity of doing work. तो अगर मैं यहाँ पे आपको कुछ एग्जांपल्स बताऊं कि एक्चुअल में Energy को आप कैसे समझेंगे, तो मैंने अभी आपको क्या बताया, work done against a force is therefore stored as energy. Work done against a force, जब भी आप किसी फोर्स के अगेंस्ट काम करते हो, फोर्स के अगेंस्ट काम कर रहे हो, तो वो Energy के फॉर्म में स्टोर होती है। सिंपल है। अब इसको कैसे समझें, देखो, when a fast moving cricket ball hits a stationary wicket, the wicket is thrown away. अब यहाँ पे क्या हुआ, एक बहुत तेज बॉल आई और उसने विकेट को टच किया। बॉल ने क्या किया, फोर्स लगाया और अपनी Energy जो है वो किसको दे दी, विकेट को। और विकेट ने वो Energy लेकर के क्या हुआ, वो, वो kinetic energy लेते हुए दूर और दूर कहीं थ्रो अवे हो गया, पीछे चला गया। तो यहाँ पे क्या हुआ, फोर्स के अगेंस्ट जब काम होता है तो वो Energy के फॉर्म में स्टोर हो जाता है। मतलब कि फोर्स लेकर के तो बॉल आ रही थी, लेकिन उसके अगेंस्ट कौन था, विकेट था। तो वो Energy अब किस में ट्रांसफर हो गई बच्चों, विकेट में ट्रांसफर हो गई। दूसरी चीज, when a raised hammer falls on a nail placed on a piece of wood, it drives the nail into the wood. और जब हम किसी हैमर को किसी नेल के ऊपर प्लेस करते हैं, ऑन अ, मतलब कि, अ, किसी वुड के ऊपर, तो it drives the nail into the wood. अब वो वुड को अंदर ढकेल देता है। क्यों ढकेल देता है? क्योंकि हैमर जो फोर्स है वो किस पे लगा रहा था, नेल पर लगा रहा था। तो उसकी जो फोर्स की वजह से जो Energy थी वो किस में ट्रांसफर हो गई, नेल पे। और उस Energy की वजह से जो नेल है वो अंदर की तरफ क्या हो गया बेटा, अंदर की तरफ चला गया। अगर Energy ट्रांसफर नहीं हो रही होती तो नेल भी Energy को गेन नहीं करता और ना ही वो अंदर की तरफ जाता।
तो this is the energy. Energy का मतलब है कैपेबिलिटी ऑफ डूइंग Work, जिसके कारण काम हो पा रहा है। तो नेल अंदर जा रही है तो क्यों जा रही है? क्योंकि हैमर ने अपनी Energy नेल को ट्रांसफर करी और नेल मोट Energy लेकर के अंदर की तरफ चला गया। तो बेटो यहाँ पर तो हम समझ गए हैं कि Work क्या होता है, Energy क्या होती है, ठीक है। अब आगे जो वीडियो बनेगा उसमें मैं आपको बताऊंगी कि kinetic energy और potential energy क्या होती है, क्योंकि Energy को ना हम कई तरह से कई फॉर्म में डिवाइड कर सकते हैं। जैसे अगर कोई बॉल को आपने उठाया तो वो potential energy है, और अगर आपने उस बॉल को ड्रॉप कर दिया तो जैसे वो मूव कर रही है वो उसकी kinetic energy है। तो kinetic energy क्या होती है, उसका फॉर्मूला क्या होता है, potential energy क्या है और उसका फॉर्मूला क्या है, ये हम जानेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो में, जिसे देखने के लिए आपको सब्सक्राइब करना है Step Up Academy, क्योंकि मैं आपको फिर से बता दूं कि Step Up Academy एक ऐसा ऑनलाइन चैनल है जहां पर आप सारे सब्जेक्ट्स फ्री में पढ़ सकते हैं और साथ ही साथ बहुत सारे एग्जाम्स की प्रिपरेशन आप हमारे दूसरे चैनल्स के थ्रू कर सकते हैं। तो आज ही सब्सक्राइब करें और अगर कोई डाउट है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन पर पूछ सकते हैं। इतने प्यार से इस वीडियो को देखने के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।